हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अपने दो ड्रायर के बारे में। पहला हमारा है spray dryer और दूसरा हमारा है freeze dryer. तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जो हमारा freeze dryer है वो थोड़ा सा लेंदी है लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हमारा एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लेते हैं फाइव मार्क्स में या कभी कभी ये हमारे दो साथ में दस मार्क्स में भी पूछ लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को पूरा देखते रहिए, बहुत ही ईजी तरीके से हम इन दोनों को समझेंगे, हमको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो फ्रेंड चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहले अपना spray dryer के बारे में। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, इसका हमने रफ डायग्राम बना रखा है, ये हमारा क्या है, spray dryer है। फिर हम इसका construction समझते हैं principle से पहले, जिससे आपको ये बहुत ज़्यादा ईजी लगेगा। तो होता क्या है कि एक हमारा जो सिलिंड्रिकल Drying चैम्बर होता है, सिलिंड्रिकल फॉर्म में होता है, नीचे जिसमें हमारा कॉनिकल बॉटम होता है, मतलब इस शेप में होता है हमारा कॉनिकल, ये हमारा कॉनिकल शेप होता है, ये आपको याद रखना है इस फॉर्म में। और हमारा यहाँ ऊपर जो हमारी इसकी रूफ होती है उस पर हमारा एक लिक्विड फील्ड इनलेट होता है और उसी के जस्ट नीचे, मतलब ये हमारा पाइप के द्वारा कनेक्ट है, यहाँ पे हमारा लगा होता है एक एटमाइजर। तो एटमाइजर हमारी एटमाइजेशन प्रोसेस होती है, इसको अभी हम समझते हैं। इसके बाद यहाँ से हमारा हॉट एयर यहाँ से इनलेट किया जाता है। हॉट एयर हमारा किसके लिए, ड्राई प्रोसेस में हमको हीट चाहिए तो हमारा जो हॉट एयर के द्वारा हमको मिलती है। और इसके बाद यहाँ से हमारा जो Drying चैम्बर का जो हमारा बॉटम है वो यहाँ से हमारा पाइप के द्वारा कनेक्ट होता है साइक्लोन सेपरेटर से। इसके हमारे ऊपर वेपर होता है और यहाँ नीचे हमें ड्राई प्रोडक्ट फॉर्म होते हैं। इसमें हमारा सारा कुछ हो चुका है। और जो हमारा टेंजेंटाइल एयर इनलेट है ये हमारा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की तरह यहाँ पे एयर इनलेट करता है, जो हमारा कुछ इस शेप में, मतलब जैसे देखिए ये हमारा कोई पाइप है, कोई हमारा बॉक्स है, सिलेंड्रिकल बॉक्स है, यहाँ से ऐसे करके राउंड राउंड जाते जाते और हमारा नीचे को मतलब यहाँ पे फाइनल पहुँचता जाए, जहाँ पे ये खत्म हो हमारा नीचे, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ मूव करता है इस फॉर्म में, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की फॉर्म में। ठीक है, ये हमारा सिंपल इसका construction है। अब हम इसकी समझते हैं principle के बारे में। तो principle इसका हमारा डिपेंड होता है एटमाइजेशन, एक तरह से प्रोसेस है वो हमारी हो रही है यहाँ एटमाइजर के द्वारा, जो हमारे यहाँ पे एक नई चीज़ लगी हुई है एटमाइजर। तो इसको हम समझते क्या है, तो एक हम एग्जाम्पल देखते हैं पहले तो, कि जैसे हर घर में जो हमारा मोस्टली घरों में ये होता है कि गेहूँ वगैरह सुखाए जाते हैं तो धूप में डाला जाता है इनको। अब धूप में डाला जाता है, जैसे हम छत पे लेके गए तो किसी बोरी में हमारे क्या है गेहूं भरे हुए हैं, तो धूप में जब हम इनको डालेंगे तो ऐसा तो नहीं है कि हम मतलब बोरी लेके गए तो पूरी की पूरी बोरी हमने रख दी है, ऐसा नहीं है ना। हम क्या करते हैं, उस बोरी को हम अच्छे से छत पे पहले पूरे गेहूं को मतलब गिरा लेते हैं और इसको हम अच्छे से स्प्रेड करते हैं, मतलब फैलाते हैं जहाँ तक पॉसिबल हो। पूरी कोशिश तो ऐसे करते हैं कि एक एक दाना हमारा अलग हो जाए, सेपरेट। ऐसा हमने क्यों किया, इसलिए किया क्योंकि जो हमारी धूप में जो जो सूखेंगे तो उसमें एक एक इंडिविजुअल दाने पे हमारी अच्छे से धूप पड़े और हमारा जो गेहूं है वो अच्छे से सूख जाए। तो हम क्या देखते हैं कि अगर हम बोरी पूरी रख देते तो हमारे जो जो हमारे जो हमारे गेहूं है वो सूख तो जाते हैं लेकिन टाइम लगता है, ड्राई होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता और अंदर के तो हमारे सूख ही नहीं पाते, ऊपर ऊपर की लेयर में सूख जाते।
और अगर हमने ये ऐसे फैला दिए तो हमारे सारे गेहूँ कम टाइम में ज़्यादा मतलब प्रोडक्ट हमारा सूख रहा है। यहाँ पे ये है, तो यही हमारा यहाँ फिनोमिना काम आता है कि हम क्या करते हैं, जो हमारे यहाँ लिक्विड फीड करेंगे हम, spray dryer का मतलब होता है कि इसमें हम लिक्विड फीड करते हैं। जैसे स्प्रे आप लोगों ने देखा होगा क्या होता है, स्प्रे में क्या होता है कि आप जब हाथ पे कभी ऐसे निकाल के यहाँ देखना तो वो लिक्विड फॉर्म में आपको दिखेगा। ये हमारा क्या होता है स्प्रे, तो जैसे हमारे हो गए बॉडी स्प्रे हो गए, ये सब हो गए, उसी की फॉर्म में यहाँ पे भी उसी की फॉर्म में काम आता है। तो हम लिक्विड को जब डालते हैं तो क्या करते हैं, जैसे ये बल्कि फॉर्म में है पूरा, तो हमको उसको एटमाइजर की हेल्प से क्या होता है, एटमाइजेशन प्रोसेस होती है और जो हमारा ये पूरा प्रोडक्ट है ये हमारा छोटे में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे ये देखिए राउंड राउंड छोटे में हमारे कन्वर्ट हो गए, यहाँ पर ये बड़ा हमारा बल्कि प्रोडक्ट यहाँ छोटे में कन्वर्ट हो गया। अब क्या होगा, जब हम इस पर यहाँ से हॉट एयर प्रोवाइड करेंगे, मतलब गर्म हवा मारेंगे, तो इस पर हम लगाते, जैसे गर्म हवा मारते तो मान लीजिए इतना एरिया इसने Cover किया, इतना किया, तो ये अगर ये ड्राई होता तो ये पहले ऊपर की लेयर ड्राई होती, फिर इसके अंदर ड्राई होता, फिर इसके अंदर ड्राई होता। लेकिन यहाँ पे क्या किया, इसको हमने इतना प्रोडक्ट कर दिया, तो जब इसने मारा तो एक एक इंडिविजुअल पार्टिकल पे, इंडिविजुअल ड्रॉपलेट पे हमारा जो है हॉट एयर लगेगी और हमारा जो प्रोडक्ट है वो बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाएगा। और ये इतना इस चीज़ से हमारा कितना फ़र्क पड़ता है फ्रेंड कि हमारा जो ये जैसे हमारा ये पूरा है बल्कि फॉर्म, तो इसको हमारा सूखने में अगर एक डेढ़ घंटा लगता तो उसको मात्र कुछ सेकंड लगती, मतलब एक मिनट भी नहीं लग रही है, इतना ज़्यादा ये हमारा क्या हो गया, फास्ट हो गया। ये हमारा सिंपल इसका principle है। अब हम इसकी construction ऑलरेडी देख चुके हैं, हम इसका principle देख लिया, अब हम इसकी वर्किंग समझते हैं। तो वर्किंग में क्या हो रहा है कि इसकी वर्किंग में हमारी तीन प्रोसेस काम आ रही हैं। एटमाइजेशन ऑफ लिक्विड हमारी, दूसरी हमारी drying of the liquid droplet, तीसरी हमारी है recovery of the dried product. तो एक एक करके समझे क्या है कि पहली हमारी है एटमाइजेशन ऑफ लिक्विड। तो एटमाइजेशन वही एटमाइजर के द्वारा यहाँ से हम लिक्विड भी डाल रहे हैं, तो इससे होते हुए क्या है, ये एटमाइजर को क्रॉस करेगा और एटमाइजर क्या करता है, उस लिक्विड पार्टिकल है उनको शॉर्ट छोटा कर देता है। छोटा करके क्या करेगा वो फॉर्म द ड्रॉपलेट्स, या तो फाइन ड्रॉपलेट यानी कि छोटी छोटी ड्रॉपलेट, क्योंकि लिक्विड है तो वो ड्रॉपलेट में कन्वर्ट कर देगा। जैसे आप ये समझिए हमारा पूरा लिक्विड बाल्टी भरी हुई है पूरी, और इसको ड्रॉपलेट दे तो एक एक बूंद, एक एक बूंद की फॉर्म में हमारा क्या कर देगा, इसको कन्वर्ट कर देगा। ये हमारा है एटमाइजेशन। दूसरा हमारा है drying of the liquid droplet. अब जो हमारी लिक्विड ड्रॉपलेट छोटी छोटी आई हैं, इनको ड्राई करना हमको सुखाना है। तो सुखाने में क्या है कि यहाँ से हम हॉट एयर यहाँ से प्रोवाइड कर देंगे। यहाँ पे देखिए क्या है कि फाइन ड्रॉपलेट्स हैं dried in the drying chamber by supplying hot air through the inlet. तो यहाँ से हम हॉट एयर को जैसे यहाँ ट्रांसफर करेंगे, यहाँ हमारे छोटे छोटे पार्टिकल आ चुके हैं, तो ये जो हमारी हॉट एयर है ये मतलब पूरे इस एक एक इंडिविजुअल पार्टिकल को जैसे ही टकराएगी, इन पार्टिकल का क्या होगा, हमारा टेम्परेचर जो है इंक्रीज हो जाएगा और ये पार्टिकल हमारे ड्राई होना स्टार्ट हो जाएंगे। और जो हमारे ये पूरा पार्टिकल है, मतलब लिक्विड पार्टिकल हमारी जो ड्रॉपलेट है, वो इतनी जल्दी ड्राई होते हैं कि इस पोजीशन से लेके इस पोजीशन, मतलब यहाँ से यहाँ तक हमारी जो ट्रांसफर हो पाती हैं जो हमारी फोक के साथ, तब तक हमारा जो है वो हमारे जो ड्रॉपलेट है वो सूख जाती हैं, ड्राई हो जाती हैं। मतलब समझिए यहाँ से यहाँ तक आ पाया तब तक हमारे जो पार्टिकल है वो ड्राई हो चुका है। इतना ज़्यादा ये हमारा फास्ट होता है।
और ये हमारा तीसरा हमारा फिर आता है recovery of the dried product, मतलब हमारा प्रोडक्ट सूख चुका है, अब हमको उसको निकालना भी चाहिए, तो इसमें तीसरी प्रोडक्ट है रिकवरी वाली। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे हमारा प्रोडक्ट है ये हमारा हेलिकल पाथवे को फॉलो करता है। हेलिकल वही मैंने बताया, ऐसे ऐसे करके नीचे हमारा पहुंच जाता है पार्टिकल। वही यहाँ पे होगा कि हमारा जो ड्राई प्रोडक्ट है वो हमारे फाइनली यहाँ से नीचे आने लगेंगे और ये हमारे जाते हैं साइक्लोन सेपरेटर में। अब साइक्लोन सेपरेटर का सिंपल काम ये है कि वो सेपरेट करता है, तो हमारे जो ड्राई प्रोडक्ट है उस ड्राई प्रोडक्ट को तो हमारा ये नीचे यहाँ पे सेटल डाउन कर देगा। ड्राई प्रोडक्ट हमारा नीचे सेटल डाउन हो गया, जो हमारे वेपर्स हैं वो हमारे क्या हो जाएंगे, ऊपर एयर के द्वारा निकल जाएंगे। ये हमारी सिंपल spray dryer की पूरी प्रोसेस है फ्रेंड्स। अब हम इसके कुछ यूजेस देख लेते हैं। तो यूजेस क्या कहते हैं इसके कि द प्रो, एक चीज़ और हम इसमें पहले समझ लें यूजेस से पहले कि ये हमारी जो पूरी प्रोसेस है ये बहुत ही फास्ट होती है, इसलिए फ्यू सेकंड में हो जाती है। और इसमें जो हमारा पार्टिकल मिल रहा है यहाँ पे, यहाँ जो हमारे पार्टिकल मिल रहा है वो हमारा लगभग दो से पाँच सौ नैनोमीटर तक होता है, क्योंकि हमने यहाँ पे छोटा भी कर दिया था उसको। उसके बाद जो spray dryer है इसकी कैपेसिटी लगभग 2000 केजी पर आवर, मतलब एक घंटे के अंदर ये लगभग 2000 किलो तक हमारा जो मटेरियल है उसको ड्राई कर सकता है, मतलब समझिए बहुत ही लार्ज क्वांटिटी में। यूजेस क्या है इसके कि the product is better from than obtained by any other, मतलब इसमें जो हमारा प्रोडक्ट फॉर्म होगा थोड़ा बेटर क्वालिटी में फॉर्म होता है, क्वालिटी है। तीसरी क्या है, इसमें हम लार्ज क्वांटिटी कर सकते हैं तो क्वांटिटी लार्ज है। और यहाँ पे एक और क्या है कि ये थर्मो लेवल यानी कि जो हीट सेंसिटिव का सबस्टांस है या हाइग्रोस्कोपिक जो वाटर को अपनी तरफ एब्जॉर्ब करते हैं या वो सबस्टांस जो अपने आप को केमिकल डिकम्पोजिशन में ले जाते हैं, उन सबको हम इससे ईजिली ड्राई कर सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ देखा ये क्या है, फास्ट है, मतलब फ्यू सेकेंड इसको कुछ टाइम लगता है, इसलिए हम इसको अच्छे से ड्राई कर सकते हैं। एडवांटेज क्या है इसके कि ये हमारी कंटिन्यूस प्रोसेस है, मतलब आप चाहें तो इसको मतलब यहाँ से हम इसको यहाँ से इनलेट करते रहें और यहाँ से हम प्रोडक्ट निकालते रहेंगे, कंटिन्यूस हो गई। और वेरी रैपिड मतलब फास्ट होती है, आपने देखा ही कुछ सेकंड में हो गया। इसके बाद इसमें जो लेबर कॉस्ट वगैरह है ना ये लो होती है, क्यों होती है, क्योंकि इसमें कंबाइंड फंक्शन है। जैसे यहाँ पे हम देखें तो वेपर भी बन रहे हैं तो एवेपोरेशन हो रही है, ड्राई प्रोडक्ट मिल रहा है हमें तो यहाँ Drying प्रोसेस हो रही है। उसके बाद एटमाइजर के द्वारा हमें यहाँ साइज रिडक्शन भी हो रहा है। और एक हमारे यहाँ क्रिस्टलाइजेशन, क्रिस्टलाइजेशन में हम आगे बढ़ेंगे, उसमें क्या होता है कि हमारे सिंपल जो ऐसे ऐसे स्पेरिकल शेप में प्रोडक्ट मिल रहे हैं उसको जब हीट प्रोवाइड करेंगे तो ये पक जाते हैं एक तरह से और हमारे ऐसे क्रिस्टल फॉर्म हो जाते हैं, तो क्रिस्टलाइज इतनी हमारी इसमें प्रोसेस होती है। डिसएडवांटेज क्या है कि ये हमारा बहुत ज़्यादा बल्कि होता है, क्योंकि आपने देखा कि इसका जो लगभग हमारा डायमीटर आठ से नौ से पंद्रह डायमीटर तक होता है और ये लंबाई इसकी पच्चीस मीटर से ऊपर तक होती है, तो ये बहुत बड़ा होता है, ये भी चीज़ है इसमें। तो हमारा बल्कि हो जाता है, भारी हो जाता है और इसको ऑपरेट करना भी कभी-कभी आसान नहीं होता है। तो फ्रेंड्स ये हमारा यहाँ तक खत्म हो चुका है spray dryer. तो फ्रेंड्स इसके और भी जो बाकी वीडियोस हैं Drying की वो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ मिल जाएंगी, या आपको कुछ भी चाहिए हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। और फ्रेंड वीडियो को लाइक जरूर कीजिए जिससे आपको अगर अच्छा लगे, और सब्सक्राइब कर लीजिए आगे की वीडियोज़ के लिए। तो अब हम समझते हैं अपना freeze dryer के बारे में।
इसको हम लायो इसको हम लायोफिलाइजेशन नाम से भी जानते हैं, तो आपको ये भी याद रखना है। कभी कभी डायरेक्ट इसको दे देते हैं कि लायोफिलाइजेशन के बारे में लिखो या इसका मैकेनिज्म लिखो या इसकी वर्किंग लिखो, कुछ भी हम ये दे देते हैं तो हमको freeze dryer और लायोफिलाइज, इसमें हमें कंफ्यूज नहीं होना है। अब हम इसका समझते हैं principle. तो principle से पहले हम इसकी वर्क वो समझ लेते हैं construction, जिससे आपको ईजी लगेगा। तो जैसे ये हमारा है freeze dryer, तो एक हमारा यहाँ पे पूरा का पूरा Drying चैम्बर है, यहाँ पे इसका दरवाजा होता है, डोर होता है। फिर इसके अंदर हमारी होती है यहाँ पे ट्रे, और ट्रे वो होती है जिसमें हम क्या करते हैं, सबस्टांस को लोड करते हैं या वो मटेरियल को लोड करते हैं जिसको हमको क्या करना है, ड्राई करना है। और ये ट्रे हमारी यहाँ कनेक्ट होती है एक पाइप से, जिसमें हम क्या करते हैं, हीट ट्रांसफर करते हैं। हीट ट्रांसफर यहाँ हम रेडिएशन फॉर्म में करते हैं, मतलब रेज के द्वारा करते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा हमें इसमें हीट मिल सकती है। ठीक है फ्रेंड, यहाँ से हीट ट्रांसफर करते हैं। यहाँ पे हमारा एक आइसोलेशन वॉल्व होता है जिसमें यहाँ पे वैक्यूम पंप लगी होती है। वैक्यूम मतलब यहाँ प्रेशर रिड्यूस कर सकते हैं हम। यहाँ पे हमारा रेफ्रिजरेटर लगा होता है जो क्या करता है, ठंडा करने के लिए, और इसको हम कंडेंसर भी बोलते हैं। तो ये चीज़ें हमारे यहाँ पे हैं, इन्हीं को हम हीटेड सेल बोलेंगे, जिसके ऊपर हम यहाँ पे सबस्टांस लोड करेंगे, मतलब जो ट्रे है वो। अब हमारा यहाँ पे ये हम construction देख लिया। अब हम इसका principle समझें तो freeze dryer अगर हम इस वर्ड से समझें तो क्या कहता है, फ्रीज मतलब होता है जमना, लेकिन हम तो पढ़ रहे थे सुखाने वाला, तो ये कहता है जमा के फिर सुखाना, freeze dryer मतलब पहले कोई सबस्टांस है उसको क्या करेंगे हम, जैसे आप एग्जांपल समझिए कि हमारा जैसे कोई सॉलिड है, सॉलिड क्या होता है, लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं हम हीट इंक्रीज करके, फिर लिक्विड को और गैस में कन्वर्ट करते हैं हीट इंक्रीज करके। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे देखें कि हम जो हमारा लिक्विड है उसको हम सॉलिड में कैसे कन्वर्ट करेंगे, रेफ्रिजरेटर की मदद से। तो हमने क्या किया, लिक्विड को हमने सॉलिड में कन्वर्ट कर दिया। जैसे आप समझिए यहाँ पे हमने वाटर था, वाटर को हमने आइस में कन्वर्ट कर दिया। ठीक है, अब हमको अगर डायरेक्टली हम क्या करते हैं, फिर आइस को हम वेपर्स में कन्वर्ट कर देते हैं, मतलब गैस में सब्लिमेशन के द्वारा। तो जिससे क्या होगा, जो हमारा आइस है उसको हम डायरेक्टली वेपर्स में कन्वर्ट कर देंगे और हमारी जो वाटर है पूरा का पूरा वो हमारी गैस की फॉर्म में रिमूव हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल इसका आपने देखा होगा कपूर, जो हम उसमें चलाते हैं, पूजा वगैरह करते हैं, तो कपूर में क्या होता है कि उस वो सॉलिड फॉर्म में होता है पूरा कपूर, उसको जब हम हीट प्रोवाइड करते हैं डायरेक्ट तो वो जल के फ्यूम की फॉर्म में ऊपर पूरा का पूरा उड़ जाता है। तो वो हमारा तो वो हमारा एक एग्जाम्पल है सब्लिमेशन प्रोसेस का। वही यहाँ पे हम करते हैं कि हम क्या करते हैं, वाटर को पहले हम इतना टेम्परेचर उसका डाउन कर देते हैं कि हम उसको आइस में कन्वर्ट कर देंगे, उसके बाद हम उसका इतना टेम्परेचर हाई कर देते हैं, ये चीज़ हम बाकी मेंटेन कर लेते हैं वैक्यूम प्रेस इनके द्वारा, तो हम उसका टेम्परेचर इतना ज़्यादा हाई कर देते हैं कि उसको मौका ही नहीं मिलता वाटर बनने का, और वो डायरेक्ट हमारा गैस बन के वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है। सिंपल। अब हम इसका principle समझते हैं जिससे आपको ये पूरी प्रोसेस समझ आ जाएगी। तो इसका principle हमारा है वो हमारा फाइव स्टेज में कवर्ड है। पहला हमारा है, यहाँ पे हम देख लेते हैं प्री ट्रीटमेंट है, दूसरा हमारा प्री फ्रीजिंग है, तीसरा हमारा प्राइमरी Drying, चौथा हमारा सेकेंडरी Drying और लास्ट हमारा होता है पैकिंग।
तो इनको हम बारी बारी से समझते हैं। पहला हमारा है प्री ट्रीटमेंट। तो इसमें हम करते क्या है कि हमारा जो भी हमें लिक्विड या सब्सटेंस उसको हमें ड्राई करना है, उसको हम तैयार करते हैं। कैसे? प्री कंसंट्रेट कर लेते हैं कुछ नॉर्मल ड्रायर में। जैसे हमारा कोई नॉर्मल ड्रायर है उसमें हम पहले से उसको सुखा के उसकी थोड़ी क्वांटिटी कम कर लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल समझिए कि आजकल जो वॉशिंग मशीन वगैरह आ रही हैं, तो वॉशिंग मशीन पहले से भी चलते हैं, उसमें क्या होता है कि हमारा कपड़ा सूख भी जाता है और मतलब धुल भी जाता है। तो कपड़े उसमें, तो हम वॉशिंग मशीन में कपड़े धुलते हैं, उसके बाद जो सूख जाते हैं उसमें, तो सूखने में क्या हो रहा है, हमारा पानी है वो निचोड़ देते हैं हम अच्छे से उसमें, यही तो होता है। लेकिन ऐसा तो नहीं है कि वॉशिंग मशीन से हम डायरेक्ट कपड़े निकाल के पहन लेंगे, ऐसा नहीं होता, उसको हमें फिर भी धूप में डालना ही पड़ता है। एक और एग्जाम्पल समझते हैं, आपने कपड़े धोए, बाल्टी में आप बाहर लेके गए। अब कपड़ों को हम क्या करते हैं कि जब हम उसको रस्सी पे डालते हैं उससे पहले हम उस कपड़े को अच्छे से हम निचोड़ लेते हैं। ऐसा क्यों करते हैं कि जैसे मान लीजिए आपने कपड़े धोए, वो पूरे पानी में मतलब उसमें से पानी निकल रहा है, उसको हम डाल दें अगर रस्सी पे तो उसको सूखने में ये समझिए कि दो घंटे तीन घंटे लगेंगे। लेकिन अगर हम उसको निचोड़ दें अच्छे से, मतलब उसका पानी ऐसे निचोड़ दें, स्क्वीजिंग करके पूरा हम अच्छे से निचोड़ के फिर हम उस कपड़े को डालें अगर धूप में, तो उस कपड़े को लगभग हमें आधा से एक घंटा लगेगा। तो हमने क्या किया कि हमने Drying जो हमारे यहाँ कपड़े सूखने की जो प्रोसेस हो रही है उसको हमने लगभग एक से दो घंटे कम कर दिया। तो वही यहाँ पे प्री ट्रीटमेंट में होता है कि जो हमारा जो भी हमें लिक्विड या सॉलिड जिसको हमें यहाँ पे ड्राई करना है उसको हम पहले नॉर्मल ट्रे वगैरह में, नॉर्मल जो Tray dryer होता है उसमें रख के हम उसको ड्राई कर लेते हैं, जिससे उसका जो कंसंट्रेशन है वो थोड़ा कम हो जाता है। वो इसको हम बोलते हैं प्री ट्रीटमेंट, मतलब हमने पहले तैयार किया। फिर हम उसको यहाँ पे लोड कर देते हैं। जो हमारे ये ट्रे वगैरह है, यहाँ से हमने डोर ओपन किया, डोर में हमने यहाँ पे सबस्टांस या बोतल वगैरह में किसी में उसको डोर कर देते हैं। फिर हमारी दूसरी प्रोसेस आती है free pre freezing. Pre freezing में क्या होता है कि हम उस सबस्टांस का यहाँ पे रेफ्रिजरेटर को अप्लाई करके और यहाँ पे हम टेम्परेचर लगभग माइनस फिफ्टी डिग्री तक पहुँचा देते हैं। जीरो, हमें ये पता है कि जीरो डिग्री से कम पर ही हमारा, जीरो डिग्री से कम पर ही हमारा जो मटेरियल है वो क्या होता है, बर्फ़ में आइस में बनना कन्वर्ट हो जाता है। तो जैसे ही हम यहाँ प्री फ्रीजिंग करते हैं तो जैसे ये समझिए कोई हमारा ये लिक्विड या सबस्टांस है, इसके अंदर हमारे हल्के हल्के ये वाटर के कण हैं, तो जैसे ही हम इसको माइनस फिफ्टी डिग्री तक ले जाते हैं, हमारा ये पूरा का पूरा जो है, जो हमारा जितना भी वाटर होगा अंदर हो बाहर हो कहीं भी हो, वो वाटर हमारा क्या हो जाता है, आइस में कन्वर्ट हो जाएगा, बर्फ़ में कन्वर्ट हो जाता है। अब हमारे यहाँ पे प्री फ्रीजिंग की बात, अब हमारी आती है तीसरी प्राइमरी Drying. ये हमारी मेन प्रोसेस है। मेन तो हमारी मतलब इंपॉर्टेंट सारी है, ये भी हमारी इसेंशियल प्रोसेस है, मतलब सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पे हमारी मेन Drying हो रही है। इसमें क्या होगा कि जो हमारा एक सबस्टांस जो हमने यहाँ पे आइस में कन्वर्ट कर लिया है, अब हम क्या करते हैं कि इस तरह मेंटेन करते हैं कि हम इसका फिर टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे। हमें कोई चीज़ को हमें इसको पिघलाना, मतलब आइस को हमें गैस में वेपर्स में कन्वर्ट करना है, सब्लिमेशन करनी है। तो सब्लिमेशन में हमने ये पढ़ा था कि इसमें हम टेम्परेचर जो हमारा गैस से हम सॉलिड, जो हमारा गैस जो हमारी बनी है सॉलिड है, सॉलिड से हम इसको गैस में कन्वर्ट करते हैं, मतलब जो हमारा आइस है उसको हम जब वेपर्स में कन्वर्ट करेंगे तो हमें टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई चाहिए, टेम्परेचर हाई चाहिए। लेकिन एक और चीज़ है कि जिस भी कोई हमारा सबस्टांस है, जब हमको हाई टेम्परेचर दे देंगे तो हमारा जो सॉलिड का जो भी सबस्टांस है वो मेल्ट होने का खतरा होता है। तो इसलिए हम यहाँ पे वैक्यूम प्रेशर के द्वारा, वैक्यूम प्रेशर के द्वारा हम उसको इतना कम कर देते हैं कि जो हमारा 100 डिग्री सेल्सियस है, हमारे वाटर का बॉइलिंग पॉइंट है, वो जाके हमारा लगभग एक या दो डिग्री सेल्सियस तक आ जाता है, मतलब इतना ज़्यादा कम कर देते हैं। अब इससे क्या होगा, हमारा वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कम हो गया। इससे हमारा क्या होगा कि हमने इस तरह से मेंटेन की कंडीशन को कि हमें मैक्सिमम, यहाँ पे देखिए हाईएस्ट पॉसिबल वाटर वेपर, हमें मैक्सिमम हाईएस्ट जो हमारे वेपर्स हैं वो हमें कन्वर्ट हो और हमारा मटेरियल है वो मेल्ट ना हो, मतलब मटेरियल भी सुरक्षित रहे। यही हमारा यहाँ इंपॉर्टेंट है कि हमारा जो मटेरियल है इसका जो भी वाटर कंटेंट है वो हमारा ऊपर उड़ जाता है यहाँ पे, और हमारा जो मटेरियल है वो भी सेफ रहता है। ये हमारी सिंपल प्राइमरी Drying है। इस तरह से हम सारा कुछ मेंटेन करते हैं। अब हमारी सेकेंडरी Drying आती है, तो इसमें क्या है कि हमारा जो पूरा मटेरियल वो ड्राई तो हो चुका है, लेकिन हल्के हल्के छपाई रह गई, मतलब हल्का हल्का बहुत ही हल्के हल्के कहीं कहीं वाटर की ड्रॉपलेट धब्बे से आप ये समझिए। तो उसको हम क्या करते हैं, सेकेंडरी ड्राई में हम उसको सुखा लेते हैं, वो भी हमारे पूरे के पूरे सुखा जा सूख जाते हैं और हमारा फाइनली पूरा का पूरा ड्राई प्रोडक्ट हमें यहाँ से फॉर्म हो जाता है। अब इसको इतना ज़्यादा ये हमारा प्योर सूखा हुआ सबस्टांस है कि इसको हम एनवायरनमेंट में नहीं ला सकते ओपन में, तो हम या तो इनर्ट गैस में पैक करेंगे या हम वैक्यूम में ही, या तो हम उसको जो पैकिंग करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखिए जो हम पैकिंग करेंगे या तो वो इनर्ट गैस के उसमें करेंगे या बोतल में, या फिर हम करेंगे यहाँ पे वैक्यूम में ही पूरा का पूरा पैक कर लेते हैं। सिंपल है फ्रेंड। अब हमारा यहाँ पे यूजेस क्या है कि ये हमारा मोस्टली प्रोडक्शन में यूज होता है डोजेस फॉर्म की, जैसे इंजेक्शन बनाने हो, सॉल्यूशन बनाने हो, सस्पेंशन, जैसे इंजेक्शन, सॉल्यूशन, सस्पेंशन, इनमें हमारा यूज होता है। फिर एडवांटेज क्या है, ये हमारा थर्मोलेबल मटेरियल को भी, जैसे हीट सेंसिटिव मटेरियल को भी हम इसमें ड्राई कर सकते हैं। दूसरा वॉलेटाइल मटेरियल को हम इसमें, मतलब जो हमारा मेन मटेरियल है वो हमारा यहाँ पे लॉस नहीं होता। यहाँ पे जो हमारा पूरा सील्ड पैक है सब कुछ, तो इसमें हमारा प्रोडक्ट जो है लॉस नहीं होता, कम नहीं होता। और स्टेरिलिटी can be maintain, यानी कि जो इसमें प्योरिटी है सबस्टांस की वो हमारा प्योर का प्योर रहता है। डिसएडवांटेज क्या है कि इसकी मतलब हाई होती है, जो इक्विपमेंट एक्सपेंसिव है, कॉस्ट हाई होती है क्योंकि इसमें बहुत कुछ है। दूसरा क्या है, Drying इसमें हाई है, मतलब इस प्रोसेस को पूरा लगभग मिनिमम दस घंटे तो लगने ही लगने, मतलब दस से ऊपर ही घंटे इसमें लग जाते हैं हमारा प्रोडक्ट सूखने में। इसके बाद जो हमारा प्रोडक्ट है वो हमें वैक्यूम या फिर इनर्ट गैस की फॉर्म में ही हमें क्या करना पड़ता है, इसको पैक करना पड़ता है। तो ये हमारा यहाँ पे करेक्ट हो चुका है, freeze drying पूरा कम अब Cover हो चुका है। अब इसमें जो अंदर के ये नोट्स हैं वो आप यहाँ से लिख लेना, मैं इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा या आप वीडियोस के अंदर से भी लिख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो I hope आप लोगों को सारा कुछ समझ आ गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट या फर्दर कुछ भी क्वेश्चन हो तो आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख के बोल सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम इसकी मिक्सिंग वाला नेक्स्ट जो चैप्टर हमारा Unit-3 का उसको हम स्टार्ट करेंगे। तो तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.